हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन की बात करें तो लेटेस्ट वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, जीएसटी काउंसिल की जो बैठक हम लोगों को देखने को मिली, सो उसका आउटकम भी देख लेना। इस वीडियो में सारी चीज़ें एक्सप्लेन की है एंड उसी के साथ साथ और तीन वीडियोस भी मिल जाएंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। फर्स्ट टाइम विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब करना है and FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल पे कल साढ़े दस बजे इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाला है, तो स्किप मत करना। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कोई बात नहीं, लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सब्सक्राइब करके रख लेना एंड कल साढ़े दस बजे जरूर इस चैनल के ऊपर आ जाना। सो, दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे चर्चा चल रही है बाजार में एक ही बैंक से रिलेटेड एंड वो है HDFC BANK. ये दोस्तों, HDFC BANK से रिलेटेड चर्चा चल रही है एंड वो जो भी बातें हो रही है वो अच्छी नहीं है, इनफैक्ट वो नेगेटिव बातें हैं। सो, अभी हम लोग को यहाँ पे देखना है, न्यूज़ को यहाँ पे पढ़ना है, उसी के साथ साथ जो डाउट्स यहाँ पे हो रहे हैं कि इसके चलते क्या HDFC BANK CRASH हो जाएगा, क्या येस बैंक की तरह गिर जाएगा, ऐसे भी कमेंट्स यहाँ पे आ रहे हैं। तो सारी चीज़ों को मैं डिटेलली यहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ, तो एक एक पॉइंट को यहाँ पे समझते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ फॉर्मेलिटी के हिसाब से, आप देख सकते हो पंद्रह सौ का ये स्टॉक नज़र आ रहा है, राइट। फंडामेंटली बहुत ही ये स्ट्रॉन्ग है। मैं Stock Market के हिसाब से बात कर रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं, बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे परफॉर्मेंस है। एंड प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो नंबर वन बैंक है, ये भी आप लोगों को यहाँ पे पता है। Then अगर हम लोग बात करें थोड़ा सा और फॉर्मेलिटीज़ की कुछ, तो अट्ठाईस में आज के दिन लगभग सिक्सटी परसेंट के आसपास डिलीवरीज यहाँ पे उठाई जा चुकी है। सो ठीक है। सो दोस्तों, मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा कि लगभग दस महीने पहले, यस दोस्तों दस महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाया था HDFC BANK में क्या कोई फ्रॉड चल रहा है। सो इससे रिलेटेड एक वीडियो मैंने बनाया था, आप लोग देख सकते हैं, लगभग ग्यारह मिनट का ये वीडियो था एंड वहाँ पे मैंने डिटेलली एक्सप्लेन किया था कि HDFC BANK से रिलेटेड, अ, कुछ कस्टमर्स थे, उन्होंने कुछ, अ, आरोप लगाए थे कि HDFC BANK में ऐसी चीज़ें यहाँ पे चल रही है। सो HDFC BANK का जो मैनेजमेंट था उन्होंने आप लोगों को पता है कि यहाँ पे कमेटी ये कर दी एंड यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन भी करना शुरू यहाँ पे कर दिया था। एंड उसी से रिलेटेड अभी हम लोग को कुछ चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही है। एंड जो आरोप यहाँ पे लगाए जा रहे थे कि अंदर यहाँ पे गड़बड़ चल रही है, वो गड़बड़ क्या है वो भी हम लोग को यहाँ पे देखना है। क्या वो गड़बड़ इतनी बड़ी है कि बैंक को ही कोलैप्स कर दे, जो लोग सवाल यहाँ पे पूछ रहे हैं, राइट, वो भी हम लोग को यहाँ पे समझ में आ जाएगा। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे आर्टिकल के ऊपर एंड आप देख सकते हो अट्ठाईस में आज ही के दिन की ये बात है, the Reserve Bank of India RBI has impose a monetary penalty of rupees ten crore on HDFC BANK for violation of a certain rules, the central bank said. Central मतलब आरबीआई ने ये बातें यहाँ पे बोली है। सो दोस्तों, इस पैराग्राफ में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सबसे पहले जो पेनाल्टी यहाँ पे लगाई जा चुकी है कितना, दस करोड़। अभी HDFC BANK दस करोड़ क्या सौ करोड़ की भी पेनाल्टी, उसको मॉनेटरी के हिसाब से फर्क नहीं पड़ता, बट अगर हम लोग बात करें, देखिए पेनाल्टी लग गई जा चुकी है, मतलब कुछ तो यहाँ पे गलत चीज़ यहाँ पे हो रही थी, ये सबसे मेन मुद्दा है। एंड इस चीज़ को हम लोग निगलेक्ट नहीं कर सकते, इवन दो हम लोग इस कंपनी के शेयर होल्डर होंगे फिर भी, राइट। जो सच है वो अभी हम लोग को यहाँ पे देखना है। अभी पेनाल्टी लगाई जा चुकी है, मतलब ये जो आरोप लगाए जा रहे थे HDFC BANK से रिलेटेड, वो अभी हम लोग को सच साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। आप देख सकते हैं कुछ तो रूल्स यहाँ पे थे, उसका वायलेशन किसने किया, HDFC BANK ने यहाँ पे किया है। सो, यहाँ पे आरबीआई ने खुद बताया कि यहाँ पे एग्जैक्टली क्या क्या इश्यूज है। तो आप देख सकते हैं दिस एक्शन ये क्यों लिया गया है, 10 करोड़ की पेनल्टी क्यों लगाई गई है, is based on a deficiency in regulatory compliances. Regulatory compliances मतलब कोई भी बैंक अपने मन मर्जी के हिसाब से बिजनेस नहीं कर सकती, राइट। कुछ रूल्स रेगुलेशंस लिखे हुए, उसी के हिसाब से आपको चलना पड़ेगा। कुछ चीज़ें हैं, अगर आप कोई एग्रीमेंट करते हो, कोई ट्रांजैक्शन करते हो, तो उसको प्रॉपरली रिकॉर्ड करना पड़ता है, डिस्क्लोज करना पड़ता है, आरबीआई को बताना पड़ता है, ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। एंड अगर आप इसको नहीं फॉलो करते हो, रेगुलेटरी कंप्लायंसेस को फॉलो नहीं कर सकते हो, डेफिशिएंसीज वहाँ पे रहती है, मतलब इन चीज़ों को प्रॉपरली फॉलो नहीं करते हो, मतलब ऐसे ही ठीक है नहीं कंप्लाई कर रहे, ऐसे ही छोड़ देते हो, तो इसी के चलते यहाँ पे एक्शन हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला है। आप देख सकते हैं and is not intended to the pronounce upon the validity of any transaction और agreement entered into by the bank with its customer. So इसके चलते आरबीआई ने हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं एक्शन यहाँ पे लिया हुआ है। सो दोस्तों एग्जैक्टली यहाँ पे गड़बड़ किस चीज़ की हुई है, अभी तक तो हम लोग जो पढ़ रहे हैं वो ठीक है, आरबीआई बोल रही है कि जो चीज़ें फॉलो करनी चाहिए तो वो नहीं की, तो आप देख सकते हैं खुद आरबीआई ने ही बताया सेड कि इससे रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया था। आप देख सकते हैं ये ऑटो लोन का जो उनका पोर्टफोलियो बैंक का, अभी बैंक है मतलब बहुत सारे बिजनेसेस है, होम फाइनेंसेस रहेगा HDFC वो तो अलग ही है, ऑटो से रिलेटेड लोन रहेगा, रिटेल लोन रहता है, राइट, कॉर्पोरेट लोन रहता है, अलग-अलग टाइप के लोन रहते हैं। तो ऑटो लोन की अगर हम लोग बात करें, वहाँ पे हम लोगों को ये इरेगुलरिटीज़ या फिर गड़बड़े देखने को मिली थी। एंड इससे रिलेटेड हम कह सकते हैं कि विसल ब्लोअर ने कंप्लेंट की थी। विसल ब्लोअर मतलब हम कह सकते हैं एक ऐसा पर्सन जो कि इस चीज़ के साथ यहाँ पे वाकिफ था, उनको समझ में आया कि ये चीज़ बराबर यहाँ पे नहीं चल रही है, एंड उन्होंने जाके ये कंप्लेंट यहाँ पे की है। एंड जब ये ऐसी कंप्लेंट होती है तो डेफिनेटली डीप इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे होता है, क्योंकि 10-11 महीने पहले ही इससे रिलेटेड न्यूज़ सामने आ रही थी कि ऐसा कुछ ऑटो से, मतलब ऑटो से रिलेटेड अगर आप लोग लोन लेने जाते हो HDFC में, बैंक में, तो कुछ यहाँ पे इशूज़ यहाँ पे होते हैं। वो इशूज़ क्या है वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। यहाँ पे थोड़ा सा, अ, मतलब हाई लैंग्वेज में लिखा हुआ है, हाई मतलब आप देख सकते हो, an examination of a documentation in the matter of a marketing and the sale of a third party non-finance product to the bank's customer arising from the whistleblowers complaint. Non-finance product मतलब एक ऐसी चीज़ भी, मतलब अगर आप लोग लोन लेने आते थे यहाँ पे HDFC BANK में, तो यहाँ पे एक ऐसा प्रोडक्ट जो कि फाइनेंस से जुड़ा हुआ ही नहीं है, तो इससे रिलेटेड कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ी चलती थी। सो इससे रिलेटेड में मैं डिटेल अभी आप लोगों को बताऊंगा, ये थोड़ा सा एक ओवरव्यू मैं अभी आप लोगों को यहाँ पे दे रहा हूँ। सो टोटली यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं जो रूल्स एंड रेगुलेशंस यहाँ पे हम लोग को प्रोविजंस ऑफ एक्ट देखने को मिले थे, उनका यहाँ पे ब्रेकडाउन मतलब कॉन्ट्रावेंशन हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। एंड इसीलिए आरबीआई ने भी यहाँ पे एक्शन लिया एंड 10 करोड़ का यहाँ पे पेनल्टी लगा दिया है।
उसी के साथ साथ आरबीआई ने ये भी बात बताई है कि जब इनके ऊपर आरोप लगाए गए तो प्रॉपरली HDFC BANK की तरफ से भी उनको अपनी मतलब बोलते हैं ना उनका पक्ष रखने का भी यहाँ पे मौका दिया है एंड वो भी सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे कवर करते हुए यहाँ पे देखने को मिली है। बट फाइनली जो आउटकम हम लोग को यहाँ पे देखने को मिला है उसमें यही पाया गया कि जो चीज़ें यहाँ पे कंप्लेंट की गई थी वो सच साबित यहाँ पे हो चुकी है एंड इसीलिए यहाँ पे मॉनेटरी पेनाल्टी भी यहाँ पे लगाया जा चुका है। सो दोस्तों अभी आप लोग जो शुरुआत से यहाँ पे सोच रहे मतलब सुन रहे थे बार बार कि ऑटो लोन में लेने जाते थे तो वहाँ पे कुछ गड़बड़ी होती थी, तो क्या गड़बड़ी होती थी, तो वही चीज़ इस पैराग्राफ में यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है कि अगर आप लोग यहाँ पे HDFC BANK में आ, लोन लेने जाते थे तो ज़बरदस्ती वहाँ पे वो जीपीएस डिवाइस भी रहता है, राइट, वो भी यहाँ पे मतलब क्या करते थे, फोर्स करते थे कि आप लोगों को वो भी चीज़ यहाँ पे लेनी पड़ेगी। एंड अगर आप लोग यहाँ पे वो चीज़ नहीं लेते थे तो यहाँ पे ये भी बोलते थे कि आपको मतलब लोन आपका सैंक्शन यहाँ पे नहीं होगा unless they buy this devices. तो जैसे हम लोगों ने शुरुआत में पढ़ा ना, नॉन फाइनेंशियल आइटम एक यहाँ पे बात हुई थी, तो वो जीपीएस डिवाइसेस की भी बात यहाँ पे हो रही थी। सो यहाँ पे एक ऐसे लोग थे, ऐसा ग्रुप था जो इससे रिलेटेड यहाँ पे काम कर रहा था। जो भी लोग आते थे उनको बोलते थे कि लोन के साथ आपको ये भी लेना पड़ेगा, ऐसा तो किधर होता तो है नहीं, राइट। एंड अगर आप नहीं लोगे तो आपका लोन ही सैंक्शन नहीं होगा। सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे होती हुई देखने को मिली थी। अगर हम लोग बात करें वो जो डिवाइस जो हम लोग बात कर रहे थे, राइट, वो समवेयर अराउंड अठारह हज़ार, एक डिवाइस की प्राइस अठारह हज़ार थी। सो आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना सारा ये हम लोगों को खेल यहाँ पे चलते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। सो ये जो सारी चीज़ें यहाँ पे चल रही थी, तो आप लोगों को पता है इस वक्त तो डिजिटलाइजेशन का ज़माना है, हर किसी के पास डिवाइस है। तो ये जो एलिगेशंस लगाए गए थे तो फर्स्ट टाइम ये सोशल मीडिया के ऊपर आया था। एक जो पर्सन था उसके साथ ये सारी चीज़ें यहाँ पे हुई थी, उन्होंने ये सारी चीज़ें मतलब विसल ब्लोअर ही हम लोग कह सकते थे, उन्होंने ये सारी चीज़ों को यहाँ पे कवर किया था। एंड बाद में हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, राइट, जो न्यूज़ चैनल भी हम लोग बोल सकते हैं, जो बड़े न्यूज़ चैनल रहते हैं, ट्विटर हैंडल रहते हैं, वेबसाइट रहते हैं, उन्होंने भी इस मुद्दे को यहाँ पे कवर किया था। एंड उसके बाद यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन पैनल यहाँ पे बैठा था एंड उन्होंने यहाँ पे HDFC BANK के अंदर यहाँ पे क्या हो रहा है उसमें जो ऑटो लोन से रिलेटेड जो बातें आ रही थी उसका जो आउटकम क्या हो रहा है उससे रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे लगाया जा चुका था। सो दोस्तों ये जैसे ये सारा मामला सामने आया तो ऑब्वियसली जो बैंक के जो सीईओ भी रह गए मिस्टर आदित्य पुरी, बहुत ही ज़बरदस्त उन्होंने बैंक को नंबर वन यहाँ पे रखा हुआ है। सो ऐसे कभी भी इश्यूज होंगे तो वो तो ज़रूर इसमें डीप इन्वेस्टिगेशन का ऑर्डर देंगे ही देंगे। तो उन्होंने ये भी बता दिया जो भी लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनको तो ऑलरेडी यहाँ पे निकाला भी जा चुका है, जो भी अप्रोप्रिएट एक्शन रहेंगे वो भी वो यहाँ पे आगे लेने वाले हैं। अभी तक की अगर हम लोग स्थिति की बात करें तो लास्ट जुलाई में ही लगभग बैंक ने यहाँ पे छः एग्जीक्यूटिव्स थे उनको यहाँ पे काम से निकाला गया था, क्योंकि उनके ऊपर ही ये करप्शन के यहाँ पे एलिगेशंस यहाँ पे रख दिए जा चुके थे। सो दोस्तों फाइनली यही कहना चाहूँगा कि HDFC BANK से रिलेटेड ये जो मामला हम लोग को देखने को मिला है, इसके चलते जैसे आप लोगों का जो सवाल है, बहुत सारे लोग यही कह रहे थे कि सर यहाँ पे क्या क्रैश हो जाएगा, तो दोस्तों क्रैश नहीं होगा। मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप लोग कोई भी बैंक उठाकर देख लोगे ना, उसमें ये सारी चीज़ें चलती रहती, कोई ना कोई इवेंट यहाँ पे हर एक सेक्टर में कुछ ना कुछ चीज़ें चलती रहती जो कि गलत है। ऑब्वियसली आप इसको ये नहीं बोल सकते थे कि अमाउंट छोटा है, मतलब 10 करोड़ की पेनल्टी, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर हम लोग बात करें स्टॉक की, जो लोग यहाँ पे सवाल पूछ रहे थे उनका मैं जवाब देना चाहूँगा, क्या ये स्टॉक क्रैश हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तो ऐसा कुछ भी नहीं। डायरेक्टली आप लोग जो बोल रहे थे कि, कि येस बैंक जैसा ये क्या टूट जाएगा, देखिए येस बैंक में तो कंपनी के जो मेन हेड ही है, राइट, वही इन्वॉल्व थे फ्रॉड में, तो वो तो होना ही था, राइट। आरबीआई ने ही बोला था कि आप लोग वापस रीअपॉइंट नहीं हो सकते, राणा कपूर को बोला था आप वापस कंटिन्यू नहीं कर सकते, एंड तब जाके वो सारी चीज़ें हुई थी। सो ये जो चीज़ हुई है वो डेफिनेटली गलत है, बट इसके चलते स्टॉक मार्केट के हिसाब से मैं बात करूँ तो कोई स्टॉक खत्म भी नहीं होने वाला है। हाँ, ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे छोटी थोड़ा बहुत यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है, थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखने को मिल सकता है, बट जो आप लोग कंक्लूजन बोल रहे हैं कि येस बैंक की तरह गिर जाएगा क्या जीरो हो जाएगा, ऐसी कुछ भी बात नहीं है। ऐसे बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को आगे भी अलग-अलग बैंक्स के साथ भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। बट प्रॉब्लम ये हो जाता है कि HDFC BANK अगर देखा जाए स्टॉक मार्केट में एक बहुत ही बड़ा बैंक है, आप लोगों को पता है एक बहुत ही रेप्यूटेड बैंक है, एंड जब ऐसे सिचुएशन सामने आ जाते हैं तो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि इन्वेस्टर का जो भरोसा होता है उसके ऊपर भी कभी-कभी चोट यहाँ पे लग जाती है। उसी के साथ साथ आप लोगों को पता है कि बीच में भी HDFC BANK के जो सिस्टम फेलियर्स है वो भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले थे, टेक्निकल ग्लिचेस देखने को मिले थे, एंड इसी के चलते HDFC BANK को एक बहुत बड़ा फटका भी लगा था कि आरबीआई ने, आप लोगों को पता है यहाँ पे क्रेडिट कार्ड इशू से रिलेटेड उनको बैन लगाया गया था, एंड उसके वजह से लगभग 3 लाख, यस दोस्तों, नए 3 लाख कस्टमर उनके पास जो जुड़ने वाले थे वो नहीं जुड़ पाए, एंड दूसरे कस्टमर मतलब दूसरे उनके जो कॉम्पिटिटर्स थे उन्होंने उसका फ़ायदा उठा लिया। सो ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि HDFC BANK को अभी जिस तरीके से ये जो आउटकम्स हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं वो डेफिनेटली अगर ऐसे ही चलते रहे तो बहुत ही सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस भी फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं। बट फिलहाल की अगर हम लोग बात करें, यस ये जो न्यूज़ है वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, किसी आम आदमी को यहाँ पे जिस तरीके से लूटा जाता है आप लोगों ने यहाँ पे देखा है, राइट, वो बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं होना चाहिए। बट अगर मैं मार्केट के हिसाब से बात करूँ, ये जो न्यूज़ है इसके चलते कोई ये स्टॉक ऐसा नहीं है कि सीधा जीरो हो जाएगा, जो आप लोग यहाँ पे पूछ रहे थे। बाजार में ऐसी सारी चीज़ें यहाँ पे चलती रहती है। आईसीआईसीआई बैंक तो आप लोगों ने देख लिया था, वहाँ पे तो कितना बड़ा इशू हुआ था, बट स्टिल वो बैंक यहाँ पे जिंदा है। सो ये चीज़ें चलती रहती है बहुत सारी यहाँ पे जो कि गलत है, बट इसके चलते कोई स्टॉक यहाँ पे खत्म नहीं होता है, ये भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। सो ओवरऑल कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन ये है कि अगर आपके पास ये स्टॉक है तो डेफिनेटली आप लोग होल्ड करके आगे यहाँ पे बढ़ सकते हो, कोई चिंता की बात यहाँ पे नहीं है, राइट। सो आई आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक एंड शेयर यहाँ पे कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।